Hello guys and welcome to my YouTube channel technical friend. दोस्तों आज की video आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज के video में फाइनली मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूं कि आप लोग अपने फ़ोन में फेसबुक में अपना नाम चेंज करना चाहते हैं कैसे करेंगे, वो भी स्टाइलिश नाम आप लोग कैसे लिखेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं हमारा स्टाइलिश नाम लिखा हुआ है, आप लोगों को लाइव प्रूफ मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो इस तरीके से आप लोग भी अपने फ़ोन में स्टाइलिश नाम लिख सकते हैं, अपने जो प्रोफाइल का, अपने जो फेसबुक प्रोफाइल का नाम चेंज कर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों हमको क्या करना है, अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र या कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। यहाँ पे जो मैं ट्रिक यूज कर रहा हूँ सेम ट्रिक आपको यूज करनी है। यहाँ पे आपको लिखना है stylish name maker. Stylish name maker आप लोग लिखेंगे। इसके बाद आपको बहुत सी वेबसाइट देखने को मिल जाएंगी। यहाँ पे आप लोगों को नीचे आना, एक वेबसाइट यहाँ पे देखने को मिलेगी स्टाइलिश टेक्स्ट जनरेटर या स्टाइलिश नेम मेकर के नाम से यहाँ पे दिखाई देगी। इस तरीके से आपको दोनों में से किसी एक पर क्लिक कर देना है। यहाँ आप देख सकते हैं स्टाइलिश टेक्स्ट जनरेटर है, इस पर भी क्लिक कर सकते हैं, या नेम मेकर है उस पर भी क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। अब जो भी नाम आप अपने फेसबुक में लिखना चाहते हैं वो नाम आप लोग पहले यहाँ पे लिखेंगे, ताकि हम जो है यहाँ पे नॉर्मल नाम लिखेंगे और इसके जस्ट नीचे अभी आप लोग देखिए कितना ज़्यादा स्टाइलिश नाम देखने को मिल जाता है। हमने यहाँ पे लिखा मुकेश मौर्यवंशी लिखा और इसके जस्ट नीचे ये सजेस्ट ऑटोमेटिक करने लगा। काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे फ़ॉन्ट स्टाइल आपको कलर वाइज मिल जाते हैं, new new font style, latest font style सभी मिल जाते हैं। यहाँ पे जो भी चाहिए आपको, जिस भी स्टाइल में चाहिए आपको, यहाँ से आप लोग कॉपी कर लीजिए। कोई भी फ़ॉन्ट फ़ॉन्ट स्टाइल यहाँ से कॉपी कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे फेसबुक डॉट कॉम आ जाना है, यानी कि फेसबुक फेसबुक डॉट कॉम लिखना है और लॉगिन कर लेना है अगर लॉगिन आपने नहीं किया है। और इसके बाद यहाँ पे राइट साइड ऊपर की तरफ थ्री लाइन मिलेगी, थ्री लाइन पर आप लोग क्लिक करेंगे। थ्री लाइन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये जो लोडिंग लेगा और फाइनली आप लोगों को कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। और थोड़ा नीचे आएंगे आप लोगों को एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग का ऑप्शन। आप लोगों को सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ आप देख सकते हैं सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद ये फिर से लोडिंग लेगा और इसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। सबसे ऊपर आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। पर्सनल ऑप्शन जो है इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करने के बाद एक नया पेज ओपन होगा और इसमें आप लोग अपना मोबाइल नंबर, नाम सब कुछ चेंज कर सकते हैं। सबसे ऊपर आप लोगों को मिल जाएगा नाम का ऑप्शन, तो हमें नाम चेंज करना है, नाम वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। नाम वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं ये लोडिंग ले रहा है और फाइनली इसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। इसमें दोनों में आप लोगों को अपना नाम लिख देना है, यानी लिखना नहीं है दोस्तों, जो भी हमने कॉपी किया है वही हम करेंगे यहाँ पर पेस्ट। यहाँ पर हम जो है यहाँ पर एक ऊपर वाले में मुकेश लिख देते हैं और यहाँ पे नीचे वाले में मौर्यवंशी हम लिख देंगे। तो यहाँ पे हम जो है यहाँ आप देख सकते हैं ऊपर वाले मुकेश कर दिए और नीचे वाले मौर्यवंशी कर दिए और बाकी सब डिलीट कर दिए। और नीचे आप लोगों को बदलाव को सहेजे का ऑप्शन मिलेगा, या जो भी बदलाव को देखिए अंग्रेजी में कुछ रहेगा और तो यहाँ पे सेव का ऑप्शन मिलेगा, उस पर आप लोग क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद ये सेव हो जाएगा। अगर दोस्तों नहीं सेव होता है, आपको कुछ ऐसी प्रॉब्लम देखने को मिलती है, जैसे कि यहाँ पे कृपया सिर्फ जो अक्षरों का उपयोग करते हुए अपना प्रोफाइल नाम चुने, तो इस तरीके से अगर कोई प्रॉब्लम आपको मिलती है तो आपको टेंशन नहीं लेना है दोस्तों। आपको फिर से आपको दूसरी ट्रिक यूज करनी है, क्योंकि अगर वो ट्रिक काम नहीं कर रही है तो यहाँ पे हम जो है फ़ॉन्ट्स कीबोर्ड यहाँ पे डाउनलोड कर लेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं पचास मिलियन से ज़्यादा लोग डाउनलोड कर चुके हैं। यहाँ आप देख सकते हैं फ़ॉन्ट्स कीबोर्ड डाउनलोड कर लेंगे और इसको ओपन करेंगे। नेक्स्ट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग पहले कोई भी डेट ऑफ बर्थ चूज कर लीजिए, नेक्स्ट करिए। इसके बाद यहाँ पे अनेबल फ़ॉन्ट्स कीबोर्ड है, इस पर क्लिक करके आप इसको परमिशन दे दीजिएगा। दूसरा ऑप्शन है स्विच टू कीबोर्ड, इस पर क्लिक करके फ़ॉन्ट पर क्लिक कर देना है। और इसके बाद आपको कुछ लैंग्वेज दिखाई देंगे तो राइट साइड ऊपर की तरफ ओके पर क्लिक कर देना। अब यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना इस ऐप के अंदर, इसको हटा देंगे, प्ले स्टोर को भी हटा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। अब फिर आ जाते हैं हम उसी प्रोफाइल में। अब यहाँ आप देखेंगे आप लोग अपना कीबोर्ड देखिएगा, आप लोग यहाँ पे चेंज हो चुका होगा। अब यहाँ से ऊपर की तरफ से स्लाइड करके कोई भी स्टाइल आप लोग डायरेक्ट यहाँ पे लिख सकते हैं। आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा फ़ॉन्ट स्टाइल आपको देखने को मिल जाते हैं, जो कि यहाँ से आप लोग कोई भी फ़ॉन्ट स्टाइल चूज करके अपना यहाँ पे डायरेक्ट आप लोग नाम लिख सकते हैं। आपको कॉपी और पेस्ट करने की अब ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे दोस्तों ऐसा क्या होता है, जब आप लोग यहाँ पे फ़ॉन्ट स्टाइल चूज करेंगे कोई स्टाइलिश फ़ॉन्ट स्टाइल, तो यहाँ पे कभी-कभी ये एक्सेप्ट नहीं करता है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। जो वैसा नाम होता है बहुत ज़्यादा स्टाइलिश, वो जो है फेसबुक एक्सेप्ट नहीं करता है, क्योंकि पढ़ने में नहीं आता। ऐसा आप लोगों को यहाँ पे देखने को भी मिल जाएगा। इसलिए आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जो फ़ॉन्ट स्टाइल दिखाई देते हैं उन्हीं में से जो फ़ॉन्ट स्टाइल आपको बार बार अलग अलग चेंज करते रहना है। जो भी फ़ॉन्ट स्टाइल एक्सेप्ट हो जाएगी उसको आप लोग एक्सेप्ट कर लीजिएगा। यहाँ आप देख सकते हैं काफ़ी फ़ॉन्ट स्टाइल जो चेंज करने के बाद फाइनली हम जो लास्ट फ़ॉन्ट स्टाइल अप्लाई करते हैं यहाँ पे, और इसके बाद हम लोग जो है बदलाव को सहेजें या इंग्लिश में रहेगा सेव पर क्लिक कर देंगे और फाइनली आपका नाम चेंज हो जाएगा। अब यहाँ पे देख सकते हैं मुकेश मौर्यवंशी रहना चाहिए या मौर्यवंशी मुकेश रहना चाहिए, जो भी आपको चाहिए यहाँ पे चूज़ कर लीजिए। सबसे ऊपर वाला हम मुकेश मौर्यवंशी कर देते हैं। इसके बाद आपको अपना पासवर्ड जो भी बनाए हुए हैं पासवर्ड इंटर करके कन्फर्म कर देना है। इसके बाद फाइनली आपका नाम चेंज हो जाएगा। अब चलिए आपको दिखा देना है, काफ़ी ज़्यादा फ़ॉन्ट स्टाइल जो हमने तो चेंज नहीं किया है काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि हमने नॉर्मल ही रखा है ताकि जो अच्छा लगे जो पढ़ने में, और जो काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश रहता है वो पढ़ने में नहीं आता है। बाकी आपको अगर जो भी स्टाइल पसंद है आप लोग चेंज कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको video इंपॉर्टेंट लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें।